साथियों नमस्कार, प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। इस वक्त मैं आपके लिए लेकर हाजिर हूँ कक्षा बारह हिंदी साहित्य का द्वितीय मूल्यांकन प्रपत्र। जैसा कि आप देख रहे हैं क्लास बारह द्वितीय परख विषय हिंदी साहित्य। तो यहाँ पर एक मैंने मॉडल प्रश्न पत्र बनाया है, इसके अनुरूप आप सभी बच्चों का मूल्यांकन कर सकते हैं। जिसमें पहला प्रश्न मैंने दिया है, कार्नेलिया का गीत जयशंकर प्रसाद के किस नाटक से लिया गया है? कार्नेलिया का गीत तो चंद्रगुप्त से लिया हुआ है। प्रश्न नंबर दो, अरुण मधुमय देश हमारा किस रचना की पंक्ति है? अरुण मधुमय देश हमारा, तो कार्नेलिया का गीत। प्रश्न नंबर तीन, हेम कुंभले उषा सवेरे पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे रूपक अलंकार है। प्रश्न नंबर चार, राम की शक्ति पूजा किसकी प्रसिद्ध रचना है? राम की शक्ति पूजा तो निराला की है। प्रश्न नंबर पाँच, निराला की वह रचना जो हिंदी का प्रथम शोक गीत मानी जाती है तो सरोज स्मृति है। प्रश्न नंबर छः, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही, पंक्ति में कवि का कौन सा भाव व्यक्त हुआ है? तो जीवन संघर्ष का भाव व्यक्त हुआ है। प्रश्न नंबर सात, अज्ञेय की कविता दीप अकेला में दीप किसका प्रतीक है? अज्ञेय की कविता दीप अकेला में दीप किसका प्रतीक है? तो दीप व्यक्तिगत सत्ता का प्रतीक है। प्रश्न नंबर आठ, मैंने देखा एक बूंद कविता का क्या संदेश है? तो कविता का संदेश है जीवन में क्षण का महत्व। प्रश्न नंबर दो, कवि अज्ञेय का पूरा नाम क्या ना क्या था? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय ये पूरा नाम था। प्रश्न नंबर दस, प्रश्न नंबर दस है, प्राचीन भारतीय संस्कृति और वैभव को चरितार्थ करती काव्य रचना कौन सी है? तो यह है बनारस। प्रश्न नंबर ग्यारह, बनारस कविता में दशाश्वमेघ शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये प्रयुक्त हुआ है बनारस गंगा के एक घाट के लिए। प्रश्न नंबर बारह, एक कम कविता किस काल से संबंधित है? तो स्वातंत्र्योत्तर भारत। प्रश्न नंबर तेरह, सत्य कविता में सत्य की तुलना किस पौराणिक पात्र से की गई है? तो विदुर। प्रश्न नंबर चौदह, सत्य कविता में धर्मराज शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो युधिष्ठिर के लिए। प्रश्न नंबर पंद्रह, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब हुआ था? अठारह सौ चौरासी में। प्रश्न नंबर सोलह, प्रेम घन की छाया स्मृति पाठ में प्रेम घन शब्द किसके लिए आया है? प्रेम घन की छाया स्मृति पाठ में प्रेम घन शब्द किसके लिए आया है? तो चौधरी बद्री नारायण, चौधरी बद्री नारायण प्रेम घन पूरा नाम। प्रश्न नंबर सत्रह, उसने कहा था किसकी लिखी प्रसिद्ध कहानी है? तो ये कहानी है पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी। प्रश्न नंबर अठारह, बालक बच गया लघु निबंध का क्या संदेश है? बालक बच गया लघु निबंध का क्या संदेश है? इसका संदेश है बच्चों पर शिक्षा लादनी नहीं चाहिए।
प्रश्न नंबर उन्नीस, असगर वजाहत की लघु कथा शेर में शेर किसका प्रतीक है? तो शेर है व्यवस्था का प्रतीक। बीसवां और अंतिम प्रश्न है, चार हाथ लघु कथा का वर्णीय विषय क्या है? इस लघु कथा में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो वो विषय है पूंजीवादी व्यवस्था में मजदूरों के शोषण को उजागर करना। तो साथियों, ये थे 20 प्रश्न एक मॉडल प्रश्न पत्र के तौर पर, जिसको आप पढ़कर और इसके अनुरूप प्रश्न पत्र का निर्माण करके और बच्चों का मूल्यांकन कर सकते हैं। हिंदी अनिवार्य का जो मॉडल प्रश्न पत्र है वो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, उसको भी आप देख सकते हैं। और उसके प्रश्नों की बात है तो काफ़ी हद तक तो आपको प्रश्न वो समझ में आ भी जाएंगे, वरना उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं प्रश्नों के उत्तर लिखकर उस मैसेज को या उस कमेंट को पिनअप कर दूंगा, जहां से आप देख सकते हैं। धन्यवाद।